वहीं पर INDIA गठबंदन के नेता आज मणिपूर मुद्दे पर राष्ट्रपती द्रोपती मुर्मू से मुलाकात करेंगे सरकार का कहना है कि वो चट्रा के लिए राजी ही वहीं विपक्ष का रुप है कि सदन में बोलने उनको नहीं दिया जा रहा तो ये बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे है मणिपूर मुद्दे पर राष्ट्रपती द्रोपती मुर्मू से भी मिलेंगे ये बड़ी जानकारी जहां इंटिया गठबंदन के 21 सांसत जोरान मौजूद रहेंगे और सरकार विपक्ष को बोलने नहीं दे रही खड़के की ओर से ये कहा गया मणिपूर मुद्दे पर संसत में मौनसुन सत्र के शुरुवात से ही विपक्षी दल लगातार हंगामा कर रहा है विपक्ष संसत में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बयान की मांग कर रहा है इस बीच आज मणिपूर के मामले पर विपक्षी गठबंदन के नेता राशपती से मुलाकात करेंगे और उनसे चर्चा करेंगे इन नेताओं में INDIA गठबंदन के वो 21 संसत भी मौजूद रहेंगे जिन्होंने मनिपूर का दौरा किया था इस बीच कॉंग्रेस अध्यक्ष और खरगे ने कहा है कि राजसभा में इस सरकार विपक्ष को बोलने नहीं दे रही है वहीं सरकार का कहना है कि वो चर्चा के लिए तयार है लेकिन विपक्ष सियासत कर रहा है नोह हिंसा के बाद फ्लाग मार्च गुरुग्रा में पुलिस का फ्लाग मार्च देखने को मिला है कई अलाकों में पुलिस ने फ्लाग मार्च किया है